hello everyone, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ लर्निंग की एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी को। तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगी thorndike का trial and error theory. Okay guys, तो आज से हम लोग लर्निंग की थ्योरीज को स्टार्ट कर रहे हैं और पहली हम लोग आज की जो थ्योरी है वो हम डिस्कस करेंगे trial and error. ठीक है, पूरी की पूरी थ्योरी को बहुत ही ज़्यादा ज़ीरो से डेप्थ में डिस्कस करने वाले हैं। इस एक वीडियो में हम जितने भी लर्निंग में जो भी thorndike ने सिद्धांत दिया था, क्या-क्या चीज़ें बताई थी, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। और हम इसके साथ-साथ जो अधिगम के नियम थे, प्राइमरी लॉज, सेकेंडरी लॉज, सबको डिस्कस करेंगे। ओके गाइस, सो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। प्लीज़ वीडियो को पूरी देखिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा एंड बिल्कुल आराम से देखना है, फ्री होकर के। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं thorndike की थ्योरी में। सबसे पहले thorndike के बारे में आपको पता होना चाहिए, एडवर्ड ली thorndike कौन है। तो पहली बात की एडवर्ड ली thorndike जो थे वो प्रमुख व्यवहारवादी थे। ठीक है, कौन थे? बिहेवियरिज्म, जैसे फादर ऑफ बिहेवियरिज्म नहीं थे लेकिन व्यवहारवादी एक मनोवैज्ञानिक थे। वॉटसन जो थे वो व्यवहारवादी जो फादर थे बिहेवियरिज्म के। thorndike भी कौन थे? व्यवहारवादी थे। ठीक है, ये जो है इन्हें हम शिक्षा मनोविज्ञान का जनक भी कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको एक thorndike के बारे में क्या याद रखना है कि thorndike जो है वो एजुकेशनल psychology जो है उसके फादर माने जाते हैं, क्योंकि इन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट शिक्षा के क्षेत्र में इन्होंने बहुत सारा काम किया था, इसीलिए इनको अ, शिक्षा मनोविज्ञान का जनक माना जाता है। ठीक है, तो आज हम इन्हीं की एक थ्योरी है trial and error theory, जिसको हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो देखो trial and error theory इसको हम कई सारे नामों से जानते हैं। सबसे पहला आता है संबंधवाद का सिद्धांत, इसे हम कहते हैं प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत जिसको कनेक्शनिज्म कहेंगे। इसके अलावा इसे हम एस आर थ्योरी कहते हैं। ठीक है, और साहचर्य सिद्धांत कहते हैं। ठीक है, ये नाम जो है thorndike की थ्योरी के आपको याद रखने हैं। उसके बाद डिस्कस करते हैं कि thorndike के अकॉर्डिंग इस पूरी थ्योरी में क्या था। ठीक है, मैं जैसे जैसे बताते जा रही हूँ आपको सिर्फ सुनना है, नोट्स भी ज़रूर बनाइएगा साथ के साथ, आपको बहुत क्लियर हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले इन्होंने ये बोला ना, thorndike के अनुसार हमारा सीखना क्या होता है। इन्होंने कहा कि सीखने की प्रक्रिया में हम, हम क्या करते हैं, निरंतर प्रयास करते हुए हम अपनी गलतियों को कम करते जाते हैं और गलत अनुक्रिया के स्थान पर सही अनुक्रिया कर लेते हैं। thorndike ने क्या कहा, इजी क्या बोला कि भाई हम जब भी सीखते हैं, हमारी जब लर्निंग होती है तो हम निरंतर प्रयास करते जाते हैं, करते जाते हैं, गलत अनुक्रियाओं को छोड़ करके सही अनुक्रिया करना सीख जाते हैं। अब इन्होंने बोला thorndike ने सीखने की कुल तीन विशेषताएं बताई जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तीन विशेषताएं बोली thorndike ने। पहली विशेषता ये बोली कि सीखना मनुष्य तथा जानवर दोनों में ही समान ढंग से होता है। मतलब इन्होंने कहा कि जो भी लर्निंग हम करते हैं, कोई मनुष्य है कोई जानवर है, वो हमेशा trial and error से ही करता है, चाहे इंसान हो चाहे जानवर हो। thorndike ने बहुत सारे जानवरों पर एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि हमारा सीखना जो है वो trial and error से ही होता है, चाहे कोई भी करे। दूसरी चीज़ इन्होंने बोली कि सीखना क्रमोत्तर होता है, ना कि सूझपूर्ण होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, थ्योरी को समझने में ये पॉइंट आपको हेल्प करेगा। thorndike कहते हैं कि सीखना जो होता है ना वो क्रम से होता है। मतलब आप अभी स्टार्ट कर रहे हो सीखना, आप बार बार गलतियां करोगे, जब आपकी गलतियां होंगी आप धीरे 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 उन गलतियों को क्या करोगे, कम करते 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 सही चीज़ सीख जाते हो। तो सीखना ऐसा नहीं है कि सूझ उत्पन्न हो गई, मतलब thorndike जो है वो दिमाग की बात नहीं कहते, वो कहते हैं कि हम क्या करते हैं, मैकेनिकली हम बार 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 क्रम से करते करते सीखते हैं। हम अचानक से हमारा सूझ उत्पन्न नहीं होता, अचानक से हमारे दिमाग में कुछ ऐसा नहीं आता, आइडिया नहीं आता कि हम सीख जाएं। तो ये आपको याद रखना है। इन्होंने बोला कि सीखना कैसा होता है, एक क्रम से होता है, मतलब आप पहले सीखोगे फिर गलती करोगे फिर गलतियों को कम करोगे, ठीक है। तीसरी चीज बोलते हैं ये कि सीखने में चिंतन और विवेचन यानी थिंकिंग एंड रीजनिंग का कोई स्थान नहीं होता है। सीखने की प्रक्रिया प्रत्यक्ष होती है। मतलब कहने का मतलब है, इन्होंने बोला कि हमारे सीखने में trial and error में क्या होता है कि हमारे चिंतन, हम जो थिंकिंग करते हैं, हमारे कॉग्निटिव प्रोसेस जो होता है, समस्या समाधान करना या रीजनिंग करना, ये चीज़ हमारा जो है यहाँ पे सीखने में नहीं होता है। Trial and error में जितना भी सीखना होता है वो बार बार प्रयासों से होता है, वो एक जो है प्रत्यक्ष होता है, ठीक है। अब हम थोड़ा सा और इसके बारे में डिस्कस करेंगे जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर थ्योरी की गहराई को समझना है ना, पूरी थ्योरी में बात क्या की गई है, तो आपको ये वाली चीज़ समझनी पड़ेगी, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या है कि जो trial and error है उसमें दो दो हमारी सब प्रोसेस होती हैं, हमारी दो उपक्रियाएं होती हैं। पहली उपक्रिया होती है हमारी हमारा चयन, ठीक है। उसके बाद दूसरा होता है हमारा संबंध। अभी समझ आ जाएगा, नहीं समझ आ रहा कोई बात नहीं, एग्जाम्पल दूंगी तो आपको समझ आ जाएगा। पहली चीज हमारा, हम कोई चीज सिलेक्ट करते हैं। दूसरा आता है कि जो हमने सिलेक्ट किया है उसमें हम एक कनेक्शन बना लेते हैं, संबंध बना लेते हैं। और जब ये चयन और संबंध हो जाता है तो हम सही अनुक्रिया करना सीख जाते हैं, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल देती हूँ। देखो ये उपक्रिया ये कहता है कि जो भी हमारा स्टिमुलस होता है, ठीक है गाइस ध्यान से सुनिएगा, ये हमारा एस फॉर स्टिमुलस है और ये हमारा रिस्पॉन्स होता है, ठीक है।
स्टिमुलस क्या होता है, जिसको हिंदी में उद्दीपक कहेंगे। उद्दीपक क्या होता है, ऐसी कोई चीज, उद्दीपक का मतलब है, स्टिमुलस का मतलब है ऐसी वस्तु, ऐसी चीज जो हमें कोई ना कोई अनुक्रिया करने के लिए जो है कहीं ना कहीं हमें प्रभावित कर रही है, ठीक है। स्टिमुलस का मतलब क्या है कि ऐसी कोई चीज जिसके प्रति आप कोई एक्शन करने लग जाते हो, वो आपका स्टिमुलस है जो आपको प्रभावित कर रहा है, ठीक है। तो ये कहते हैं कि यहाँ पे क्या करते हैं, हम चयन करते हैं। चयन का मतलब है कि जब भी हम सीखते हैं तो हम गलत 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 करते करते हम सही का चुनाव कर लेते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, गलत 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 कर रहे हैं, गलतियां हो रही हैं हो रही हैं हो रही हैं, लेकिन एक आपका प्रयास जो था वो सफल हो गया, आप उस प्रयास को चुन लेते हो अपने लिए कि यही करूंगा, ऐसे ही सवाल करूंगी, ऐसे ही करूंगा, वो आपका सिलेक्शन है। सिलेक्शन के बाद हम क्या करते हैं, याद रखना, सिलेक्शन के बाद कनेक्शन होता है। कनेक्शन कैसे होगा, हमारे स्टिमुलस एंड हमारे रिस्पॉन्स में, ठीक है, हमारे उद्दीपन और हमारी अनुक्रिया में क्या होता है, एक संबंध बनता है, ठीक है। हमारे स्टिमुलस और रिस्पॉन्स में क्या बनता है, एक कनेक्शन बनता है। मतलब जो स्टिमुलस है, जो चीज़ हमें प्रभावित कर रहा है और हम जो उसके प्रति अनुक्रिया कर रहे हैं, उसके बीच एक संबंध बन जाता है, ठीक है। अब ये संबंध कैसे बनता है ये चीज़ आपको आगे पता चलेगा, ठीक है। अभी आप इतना समझ लो, जब हम ये पूरी थियरी की बात करेंगे ना, थियरी में कैसे कैसे हुआ था, तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ भी समझाती जाऊंगी। अभी याद रखना क्या कि हमारे स्टिमुलस और हमारे रिस्पॉन्स में एक हम क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं सही अनुक्रिया को और एक संबंध कायम करते हैं। हमारे इन दोनों के बीच में एक कनेक्शन बन जाता है, ठीक है। वो कनेक्शन कैसे बनेगा वो हम बिल्ली वाला एक्सपेरिमेंट करेंगे तो समझ में आएगा आपको। तो यहाँ पे इन्होंने बोला कि सीखने में दो उपक्रियाएं होती हैं, हमारा चयन, हम सही अनुक्रिया को चुनते हैं और उस अनुक्रिया के साथ हम एक संबंध को स्थापित कर लेते हैं स्टिमुलस और रिस्पॉन्स में, इसीलिए इस थ्योरी को एस आर थ्योरी कहा जाता है। और जब हम कनेक्शन करते हैं तो हमारा सही अनुक्रिया को करना मतलब हमारी यहाँ पे लर्निंग हो जाती है, ठीक है। इतना याद रख लीजिए। अभी ये एस आर जो है वो यहाँ पे समझ में आपको ज़्यादा अच्छे से आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब अब मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ, ये तो बेसिक बात थी थियरी की, अब मैं डिस्कस करूंगी कि trial and error में कुछ सात स्टेप्स थे। सो गाइज यहाँ पे मैंने बिल्ली विल्ली नहीं बनाई, मैं आपको बिल्ली वाला नहीं बताऊंगी, मतलब आपको सबको पता होगा। हम इसके स्टेप्स को देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे ड्राइंग नहीं है, आप इमेजिन कर सकते हैं, आपको सबने पढ़ी होगी बिल्ली वाले एक्सपेरिमेंट, सबने जाना होगा कि उन्होंने क्या किया था। एक बॉक्स में एक भूखी बिल्ली को रख दिया था और उसके बाहर एक फिश रख दिया था, ठीक है। तो अब देखो थ्योरी में क्या होता है। सबसे पहले पहला स्टेप आता है थ्योरी का कि बिल्ली के सामने भोजन होता है। क्या होता है, एक भूखी बिल्ली को thorndike क्या करते हैं, जो thorndike बॉक्स, उनका जो बॉक्स होता है उसमें भूखी बिल्ली को डाल देते हैं और उस बिल्ली के सामने एक फिश होती है। तो वहाँ पे बिल्ली के सामने जो भोजन हुआ ना, उसको जो बिल्ली जिस भोजन को देखती है वो उसका ड्राइव है। क्या है? चालक। सबसे पहले आता है चालक, यानी बिल्ली उस भोजन को देख करके उत्तेजित हो जाती है, उसको भूख लगी है, उसको चाहिए, तो यानी कि वो उसका चालक हो गया भोजन। दूसरा आता है लक्ष्य, ठीक है। संदूक से बाहर आकर मछली को खाना बिल्ली का क्या बन जाता है? लक्ष्य बन जाता है। अब बिल्ली ने वो देख लिया, अब बिल्ली का ये लक्ष्य बन गया है कि मैंने ये, मुझे ये फिश खानी है, संदूक से किसी भी तरह बाहर आना है, तो वो उसका लक्ष्य हो गया। तीसरी चीज आती है लक्ष्य प्राप्ति में बाधा। अब देखो, लक्ष्य, बिल्ली का चालक पता चल गया, उसका भोजन, बिल्ली को लक्ष्य पता है कि मुझे दरवाजे को खोल करके जाना है और उसको खाना है। तीसरी चीज आती है कि उसकी लक्ष्य में बाधा आ रही है। बाधा मतलब एक हर्डल है, एक बीच में प्रॉब्लम आ गई। वो क्या प्रॉब्लम थी कि उस बॉक्स का दरवाजा जो था वो बंद था। ठीक, इतनी बात समझ आ गई। अब चौथा स्टेप आता है थियोरी में कि बिल्ली देखती है कि उसका दरवाजा बंद था, उसके बाद क्या करती है, उल्टे सीधे प्रयास करती है, बहुत सारे मल्टीपल प्रयास करती है, बार बार करती है, इधर से उधर पैर मारेगी, हाथ मारती है, उसको निकलना है, उसको खाना है, तो वो उल्टे सीधे प्रयत्न करती रहती है। उसके बाद क्या होता है, पांचवें स्टेप पे आता है कि संयोगवश सफलता मिलना। अचानक क्या होता है कि बिल्ली का जो वो लीवर था ना, एक वहां पे बॉक्स में लीवर होता है जिसके दबने से गेट खुल जाता है, उस लीवर पर उस बिल्ली का जो पैर है वो अचानक से पड़ जाता है, दब जाता है और लीवर जो है दबता है और दरवाज़ा खुल जाता है। ठीक है, उसके बाद क्या होता है कि सही प्रयत्न का चुनाव। अब देखो यहाँ क्या हुआ, उसको यहाँ पे संयोगवश सफलता मिली, उसने उसका पैर लीवर पे दबा, गेट खुला और बिल्ली जो है वो बाहर आके उसने अपना खाना खा लिया। ठीक है, उसके बाद क्या होता है कि वो बिल्ली ने दरवाजा खोलने का सही तरीका छठे स्टेप पे ढूंढ लिया। अब उसने क्या कर लिया, बार बार पहले गलतियां कर रही थी, बार बार किया, बार बार किया, अचानक से एक पैर दब गया लीवर पे और सही अनुक्रिया का बिल्ली चुनाव, यहाँ पर सही प्रयत्न का चुनाव बिल्ली कर लेती है। कहने का मतलब है कि यहाँ पर उसने ये चीज़ डिसाइड कर ली कि मैं वहाँ पैर दबाऊंगी तो मेरा दरवाज़ा ऐसे खुलेगा, अदरवाइज मेरा दरवाज़ा नहीं खुलेगा। ठीक है, तो सही प्रयत्न का चुनाव बिल्ली यहाँ पे कर लेती है। उसके बाद सातवां आता है कि फिक्सेशन आ जाती है, स्थिरता आ जाती है। यहाँ पर स्थिरता का मतलब है कि गलत प्रयासों को छोड़कर बिल्ली जो है वो सही प्रयास करना सीख लेती है। तो ऐसे बिल्ली ने क्या किया, बिल्ली ने लर्निंग की। बिल्ली ने क्या किया, बिल्ली ने खाना नहीं खाया, बिल्ली बिल्ली को खाना, फिश खाना पहले से आता था। बिल्ली ने क्या किया, उस लीवर को, उस दरवाजे को कैसे खोलना है ये चीज़ वो सीख गई। कैसे सीखी वो, हमने क्या पढ़ा यहाँ पर, उसने दिमाग नहीं लगाया, उसने क्या किया, बार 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 गलतियाँ करके वो सीखी यहाँ पर। ठीक है, अब मैं आपको ये कनेक्शन वाला दोबारा से बताती हूँ, अब आपको ज़्यादा क्लियर होगा। ये जो आप एस आर मैं बता रही थी आपको, स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी, तो स्टिमुलस क्या है यहाँ पर, बिल्ली का भोजन।
ठीक है, स्टिमुलस क्या है? बिल्ली का भोजन है। और रिस्पॉन्स क्या है? रिस्पॉन्स जो उसने दरवाजा खोला या जो उसने तरीका ढूंढा। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, बिल्ली बिल्ली ने क्या कर लिया, स्टिमुलस यानी भोजन, और अब जो वो लीवर पे पैर दबाई, जो उसने दरवाज़ा खोला, जो उसका रिस्पॉन्स है, उसके बीच एक क्या बन गया, कनेक्शन बन गया। बना या नहीं बना कनेक्शन? मतलब कि ये मेरा भोजन है, मुझे लीवर पे पैर दबाना है, यानी कि उसके स्टिमुलस और जो उसको रिस्पॉन्स था उसके बीच उसने कनेक्शन बनाया। अगर वो कनेक्शन नहीं बनाती, यहाँ पर उसे पता नहीं चलता कि लीवर पे दबाने से ही दरवाज़ा खुलेगा, तो वो नहीं सीखती। तो यानी कि इसी को संबंधवाद कहा जाता है। हमारे स्टिमुलस और हमारे रिस्पॉन्स में एक कनेक्शन हो जाता है। अब क्या हुआ कि thorndike ने जब बार बार इस प्रयास के बाद, इस एक्सपेरिमेंट के बाद जब जब बिल्ली को दोबारा जब thorndike ने डाला ना, तो उसने क्या किया कि उसने क्या किया कि बिल्कुल भी गलत गलत प्रयास किए ही नहीं। उसको पता था कि मैं लीवर पे पैर दबाऊंगी अब, क्योंकि उसको उसने पहले कर करके देख लिया है। तो वो क्या करिया क्या किया उसने बिल्ली ने कि वो गई डायरेक्ट, उसने लीवर पे पैर दबाया और उसने खाने को लीवर पे पैर दबा के खोल लिया दे गेट और उसने खाने को खा लिया। यानी कि उस उसने क्या कर दिया, उसने स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के बीच क्या बना लिया, एक संबंध बना लिया। अब उसे पता है कि मुझे लीवर पे पैर दबाना है, कनेक्शन हो गया यहाँ पर स्टिमुलस एंड रिस्पॉन्स के बीच में। Okay guys, so I hope आपको ये थियोरी जो है समझ आ गई होगी। मेन बात थियोरी की क्या थी, इसी को एस आर theory कहा जाता है और इसी थियोरी के बेसिस पे thorndike ने कुछ अपने नियम दिए थे। अब हम उन नियमों को एक एक करके देख लेते हैं। ओके, सो I hope कि आप नोट कर रहे हैं सभी, ठीक है। मैं चाहूँगी कि आप इनके नोट्स खुद के प्लीज़ बना लें, ठीक है, क्योंकि अगर आप नोट नोट्स अपने खुद के बनाओगे तो ज़्यादा फ़ायदा है। ऐसे क्या होगा कि आप भूल जाओगे, ठीक है। तो चलो थोड़ा सा हम लोग इसके लॉज को देख लेते हैं, ठीक है, लॉज को देख लेते हैं। सबसे पहला लॉ आता है law of effect, ठीक है, लॉ ऑफ सॉरी सबसे पहले law of readiness को डिस्कस करेंगे। law of readiness को बोलेंगे तत्परता, तत्परता का नियम। तत्परता का नियम ये होता है कि जब तक आप रेडी नहीं है किसी काम को करने के लिए, आप वो काम नहीं कर सकते। सपोज कि मैं ये वीडियो बनाने के लिए जब तक मेंटली रेडी नहीं रहूँगी, या एक बच्चा जो है वो सीखने के लिए जब तक संज्ञानात्मक रूप से, मानसिक रूप से तैयार नहीं होगा, तब तक वो नहीं सीख सकता। मतलब यहाँ पे तत्परता का मतलब है, अब अब देखो मैं आप, आपको सीधा thorndike वाली बिल्ली के पास ले चलती हूँ। एक्सपेरिमेंट में क्या हुआ था कि बिल्ली को रेडी किया गया था, किया गया था कि नहीं, बिल्ली भूखी थी, उसको भूख लगी थी, उसको वो मेंटली प्रिपेयर थी कि मुझे वो खाना खाना है। अगर thorndike ने बिल्ली को खाना वाना खिला के उसमें डाला होता, बिल्ली का पेट भरा होता, तो हो सकता है बिल्ली प्रयास करती ही नहीं। इसी को कहते हैं law of readiness, कि भाई आपके सीखने में तत्परता होनी चाहिए। जितने आप तैयार होंगे मानसिक रूप से हर तरह से, उतना ही आपकी लर्निंग अच्छी होगी। ठीक है, दूसरा आता है law of law of exercise. Law of exercise में दो चीजें आती हैं, यानी कि जिसको हम अभ्यास का नियम कहेंगे। ठीक है, अभ्यास के नियम में आपका पहले आता है लॉ ऑफ यूज एंड दूसरा आता है आपका डिसयूज। ठीक है, law of use and law of disuse दो तरह के नियम आते हैं। अभ्यास का नियम क्या कहता है, ध्यान से सुनिएगा, आपको सिर्फ सुनना है। देखो लॉज में ना आपको सिर्फ इतना कुछ नहीं करना, आपको सुनना है, ध्यान से समझना है। law of exercise ये कहता है कि जिस काम को आप बार बार करते हैं, जितना हम काम को बार बार करेंगे हमारा कनेक्शन मजबूत होता जाएगा, हमारी लर्निंग और अच्छी होती जाएगी। ठीक है, इसे हम लॉ ऑफ यूज कहते हैं, उपयोग का नियम। अगर आपने कोई चीज़ को बार बार अभ्यास किया, जैसे मैं ये बता रही हूँ, अगर आप ये चीज़ बार बार करोगे तो आप उस चीज़ को और भी बेटर तरीके से सीख जाओगे, आपका सीखना और भी ज़्यादा मजबूत होगा। लेकिन अगर उसी जगह पे आपने उसका उपयोग जो डिसयूज़ कर लिया, यानी कि आप उसका अभ्यास नहीं कर रहे हो, तो आपका क्या है, सीखने में वहाँ पे क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखना, law of exercise दूसरा दूसरा हमारा लॉ था जिसमें law of use and disuse आता है। तीसरा आता है law of effect. ठीक है, law of effect, law of effect मतलब प्रभाव का नियम। प्रभाव का नियम क्या कहता है कि अगर, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपके सीखना, जो आप लर्निंग कर रहे हो, आप कोई चीज सीख रहे हो, अगर उसके सीखने से उसका प्रभाव आप पर पॉजिटिव पड़ा, सेटिस्फैक्शन आपको मिली उस काम को करके, आपको संतुष्टि मिल रही है, आपको खुशी मिल रही है, आपको कुछ मिल रहा है, ठीक है, चाहे वो आपका पॉजिटिव है या आपको संतुष्टि मिल रही है, खुशी मिल रही है, अच्छा लग रहा है, तो आप उसी काम को बार-बार करेंगे। अगर उस काम को करके आपको जो है सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा, मज़ा नहीं आ रहा, आपको नेगेटिव मिल रहा है कुछ, तो आप उस काम को छोड़ दोगे। जैसे अब thorndike वाला एग्जाम्पल देखते हैं, बिल्ली क्या कर रही थी, उसने लीवर पे पैर जब दबाया तो लीवर पे पैर दबने के बाद उसे क्या मिला, उसे खाना मिला। वो गई और उसने झट से जाके खाने को खा लिया, यानी कि उसने जो बार-बार इतनी मेहनत की है, उस मेहनत के बदले उसको क्या मिल रहा है, फिश मिली ना उसको, उसको खाना मिला। यानी कि यही तो law of effect है कि आप किसी काम को अगर कर रहे हैं, उस काम को करके अगर आपको कुछ मिल रहा है तो आप उस काम को बार-बार करोगे। अब बिल्ली को thorndike ने डाला था, अगर thorndike खाना नहीं देते, बिल्ली बाहर आई उसको खाना मिला ही नहीं, तो क्या वो दोबारा उतनी ही प्रयास करती? नहीं करती। उसको खाना मिल रहा था बार-बार लीवर पे पैर दबाने से, गेट खुलने से उसको खाना मिल रहा था, इसीलिए वो बार बार वो चीज़ कर रही थी। समझ आया? तो law of effect कहता है कि जिस चीज़ का प्रभाव हम पे बहुत अच्छा पड़ रहा है हम उसको बार बार करते हैं, नहीं पड़ता, अच्छा नहीं लगता हमें कोई चीज़, तो हम उसको भूल जाते हैं। ऐसा हमारे साथ भी होता है। हमारा हम अगर हमारा प्रभाव जो है, मेरे काम करने का प्रभाव अगर मेरे पे अच्छा पड़ रहा है, मुझे कुछ संतुष्टि मिल रही है, तो मैं उस काम को बार बार करूँगी। तो यही चीज़ होता है हमारा law of effect. ओके, अब देखो ये तीन नियम तो हो गए हमारे primary laws, law of readiness, law of exercise, law of effect. अब हम थोड़े से सेकेंडरी लॉज को डिस्कस करेंगे, द्वितीयक नियम, सहायक नियम या जिनको गौण नियम कहते हैं, जो बहुत ज़्यादा ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार पेपर में रिपीट हो जाते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो चलिए थोड़ा सा डिस्कस करते हैं लॉ ऑफ सेकेंडरी लॉज जो हैं हमारे वो कौन कौन से हैं, ठीक है। सबसे पहले आता है आ, सबसे पहले आता है बहु अनुक्रिया का नियम, ठीक है, थोड़ा जल्दी से डिस्कस करेंगे, ठीक है। बहु अनुक्रिया, बहु अनुक्रिया का मतलब है मल्टीपल रिस्पॉन्सेज, ठीक है, लॉ ऑफ मल्टीपल रिस्पॉन्सेज। बहु अनुक्रिया का नियम ये कहता है, thorndike के एक्सपेरिमेंट से देखेंगे, बिल्ली क्या कर रही थी, बार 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 क्या कर रही थी, प्रयास कर रही थी, वही तो है बहु अनुक्रिया का नियम। समझ आया क्या कह रही हूँ? बिल्ली जो थी वो बार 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 गलत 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 कर रही थी, इधर मारी थी लीवर में, उधर मारी थी, उधर, मतलब उसको पता नहीं है लेकिन वो बहु अनुक्रियाएं कर रही है, रिस्पॉन्सेज बार बार कर रही है बिल्ली, ठीक है, भले ही वो गलत करे, लेकिन हम यही हमारे साथ होता है, जब भी हम कोई चीज़ सीखते हैं हम बहु अनुक्रिया से सीखते हैं। एक चीज़ बच्चा अगर सीख रहा है वो बहु अनुक्रियाओं से सीख रहा है। आप सीखते हैं, आप बार बार करके ही सीखते हैं, एक बार में कोई भी नहीं सीखता है। तो बहु अनुक्रिया का नियम कहता है कि हमारे मल्टीपल रिस्पॉन्सेज होते हैं हमारी लर्निंग में, हम बार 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 बहुत सारी चीज़ें करते हैं ट्राई, लेकिन जो हमें सबसे अच्छा लगता है, जो सही होता है, वही चीज़ हम सीख जाते हैं। तो यही है बहु अनुक्रिया का नियम। मतलब हम क्या करते हैं, सीखने में हमारी बहु अनुक्रियाएं होती हैं, हम बार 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 करते हैं एंड then हम सीखते हैं, ठीक है। दूसरा नियम देखते हैं गौण नियम में, दूसरा नियम आता है law of associative shifting, ठीक है, मतलब कि आपका स्थान साहचर्य का नियम, ठीक है, यानी कि law of associative shifting कहता है। law of associative shifting देखो क्या होता है कि यहाँ पर इन्होंने ये कहा कि हमारा जो स्टिमुलस होता है और जो हमारा रिस्पॉन्स होता है ना, उसमें एक साहचर्य बन जाता है, ठीक है, यानी कि एसोसिएशन की बात यहाँ पे होती है। ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे कहा गया कि हमारे स्टिमुलस और हमारे रिस्पॉन्स में एक साहचर्य बन जाता है। इसका एक एग्जाम्पल मैं देती हूँ। इसमें देखो क्या हुआ था कि जब thorndike अपनी बिल्ली को आ, उन्होंने बॉक्स में डाला था तो उसके साथ इन्हों उन्होंने क्या किया था ना, दूसरे रिस्पॉन्स को एसोसिएट कर दिया था। कहने का मतलब क्या है कि एक एक कैट थी, उसको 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 बॉक्स में बंद किया था, ठीक है। मान लो यहाँ पे कैट है, उसको क्या किया था, बॉक्स में thorndike ने बंद किया था, ठीक है। उसके बाद thorndike जब बॉक्स में उसको बंद करते हैं तो वहां पर वो बोलते हैं कि उठ जाओ, खड़े हो जाओ, ठीक है। उन्होंने बोला कि खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, ठीक है। उन्होंने इस तरह से क्या किया, उसके स्टिमुलस और उसके रिस्पॉन्स में एक एसोसिएट कर दिया, ठीक है। कहने का मतलब है कि जब वो बिल्ली को बार बार उस बॉक्स में डाल रहे थे और जब बार बार बिल्ली जो है लीवर पे पैर दबा रही थी, तो उसके साथ साथ thorndike ने यह भी कहा कि स्टैंड अप, खड़े हो जाओ। तो यानी कि क्या कहने का मतलब है कि बिल्ली का रिस्पॉन्स को एसोसिएट कर दिया गया दूसरे रिस्पॉन्स से, ठीक है। तो ये जो नियम है ये पावलोव के नियम में आपको मिल जाएगा, इसी पे डिपेंड है पावलोव का नियम। पावलोव का जो नियम था एसोसिएशन वाला, वो इसी thorndike के इसी एसोसिएटिव शिफ्टिंग से आया है, ठीक है। सो ये आपको याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं। ओके, सो थर्ड आता है हमारा लॉ ऑफ एनालॉजी, ठीक है। लॉ ऑफ एनालॉजी, एनालॉजी मतलब एनालॉजी का मतलब होता है समानता का नियम, एक तरह से समानता इसको हम कह सकते हैं, समानता का नियम। ये नियम कहता है कि हमारे सीखने में जब अगर पहले सीखने में कोई समानता होती है, पहले और जो हम अब सीख रहे हैं उसमें कोई समानता है, तो हमारी लर्निंग बहुत अच्छी होती है। जैसे कि बिल्ली वाले एक्सपेरिमेंट में जब पहली बार बिल्ली ने जो लीवर था उसको खोल करके जब खाना खाया, गेट को खोल करके जब उसने खाना खाया, और जब दूसरी बार thorndike ने उसी बिल्ली को उस बॉक्स में डाला, तो उसने क्या किया, उसने जो पहले उसने जो सीखा था, जो उसने पहले क्रिया की थी, उस क्रिया को अपने न्यू सिचुएशन में वो यूज़ करती है। तो यानी कि जब भी हमारे सीखने में, हमारे पुराने सीखने में और हमारे यानी कि हम जो न्यू सीख रहे हैं और जो हम जो पुराना हम सीखते हैं, हमारे उसमें एक अगर समानता होती है, हमारे तत्वों की प्रबलता होती है, तो हमारा सीखना जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। समानता होनी चाहिए हमारे पुराने और नए में कुछ ना कुछ, तभी हम सीखते हैं। उसके बाद चौथा इन्होंने बोला तत्वों की प्रबलता का नियम, तत्वों की समरूपता या इसको हम प्रबलता कह सकते हैं, ठीक है। इंग्लिश में इसको कहेंगे, इंग्लिश में इसको बोलेंगे law of intensity of element, ठीक है, इंटेंसिटी ऑफ एलिमेंट्स।
मतलब इंटेंसिटी ऑफ एलिमेंट्स का मतलब ये होता है, इस नियम का मतलब ये है कि जब भी हम कोई चीज़ सीखते हैं, ठीक है, अगर हमारे सीखने में जो भी तत्व हैं हमारे वो प्रबल होते हैं तो हमारा सीखना उतना ही अच्छा होता है, ठीक है। जैसे कि अब मैं जो कोई चीज़ मान लो सीख रही हूँ, ठीक है, मैं कोई चीज़ सीख रही हूँ तो मेरे सीखने में जो जो इंटेंसिटी होगी, मतलब अगर मैं कोई काम सही सही बार बार कर रही हूँ तो उतनी ही तत्वों की प्रबलता मेरी हो जाएगी। ये जो नियम है वो इस नियम से काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता है। मेरे पुराने सीखने में नए सीखने में अगर तत्वों की समरूपता है, तो तत्वों की प्रबलता है, तो मैं उतना ही अच्छा उस चीज़ को सीखूंगी। जैसे बिल्ली वाला एक्सपेरिमेंट में वहाँ पे क्या हुआ था कि बिल्ली बार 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 कर रही है, करते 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 क्या हुआ कि सही करना सीख गई, एक प्रयास उसका सफल हो गया, एक जो उसका जो एक्स, जो उसका एक रिस्पॉन्स था वो सही हो गया, तो यानी कि अब उसने तत्वों की प्रबलता सीख ली, है ना। दूसरी बार उसको बॉक्स में डाला गया तो वो वो यही सोच के उसने ये सोचा कि भाई मैं यहाँ पैर दबाऊंगी तो वो गेट खुल जाएगा। यानी कि जब हमारे सीखने में तत्वों की प्रबलता ज़्यादा है, हमारे आसपास के सिचुएशंस अगर हमारे उस उस उसके अकॉर्डिंग है तो हम ज़्यादा सीखते हैं, ठीक है। उसके बाद पांचवा नियम आता है हमारा law of disposition. Law of disposition को कहेंगे अभिवृत्ति का नियम, अभिवृत्ति कह सकते हैं, लॉ ऑफ एटीट्यूड कह सकते हैं। मतलब कि सीखने वाले की एक अभिवृत्ति पर निर्भर करता है कि हम कैसे सीख रहे हैं। कहने का मतलब है अगर बिल्ली जो है वो बिल्ली बिल्ली मेंटली अगर प्रिपेयर नहीं होती, बिल्ली बिल्कुल भी इंटरेस्टेड ही नहीं होती, तो हो सकता है वो ना सीखे। तो ये कहता है कि भाई हमारी अभिवृत्ति क्या है, किसी सिचुएशन को लेकर के मेरा नज़रिया क्या है, वो चीज़ हमारे सीखने पे बहुत डिपेंड करता है। जैसे अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप मेंटली ये चाहते हैं कि आप ये सीखना चाहते हैं, अगर आपकी आपका एक एटीट्यूड जो है इसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, आप चाहते हो कि आप आज ये चीज़ सीख कर जाओगे, ये चीज़ आप समझोगे, तो यानी कि जितना आपका एटीट्यूड है किसी काम को लेकर के, जो आपका रवैया होता है वो हमारा बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। जैसे बिल्ली थी, बिल्ली मेंटली तैयार थी कि मुझे मुझे करना है, उसका एटीट्यूड था एक एक तरीके का, तो वो सीखी, ठीक है गाइस। सो ये थे कुछ नियम। अब बहु अनुक्रिया मतलब मल्टीपल रिस्पॉन्सेज हम करते हैं। स्थान साहचर्य का मतलब है कि हमारे उद्दीपक और हमारी अनुक्रिया के बीच में एक साहचर्य भी बन जाता है, ठीक है। उसके बाद एनालॉजी मतलब जितनी समानता होगी हमारे पुराने और नए में उतना हम सीखते हैं। तत्वों की समरूपता यानी हमारे एलिमेंट्स क्या है आसपास के, हमारी सिचुएशंस हमें बहुत ज़्यादा सिखाती हैं और जितनी तत्वों की प्रबलता होगी उतना ही अच्छा हमारा सीखना होता है। फिर लास्ट आता है लॉ ऑफ डिस्पोजिशन यानी हमारी अभिवृत्ति क्या है किसी भी काम को लेकर के। ओके गाइस, तो ये थी आज की thorndike की थ्योरी। thorndike की पूरी मैंने कोशिश की है कि पूरी थ्योरी को आज इसमें समअप करूं। सो आई होप आपको आज के सेशन में बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you so much.